हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं आपके लिए General Knowledge के 10 क्वेश्चंस, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, मैं गारंटी कर रहा हूं कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो दोस्तों अगर आप कर रहे हैं डिफेंस की तैयारी, डिफेंस की जॉब पाना चाहते हैं, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर वन, 2020 में ओलंपिक खेल का आयोजन कहाँ होगा? 2020 में ओलंपिक खेलों का आयोजन कहाँ होगा? ऑप्शन है आपके टोक्यो, बीजिंग, ब्राज़ील और मास्को। तो क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए टोक्यो। जी हाँ दोस्तों, 2020 में ओलंपिक खेलों का आयोजन टोक्यो में होगा। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन का correct answer option A Tokyo. Next question है आपका क्वेश्चन नंबर टू, विश्व में सबसे गहरा महासागर कौन सा है? विश्व में सबसे गहरा महासागर कौन सा है? ऑप्शन है आपके प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, ऑप्शन सी है आपका अरब महासागर एंड दोस्तों आपका ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए प्रशांत महासागर। जी हाँ दोस्तों, प्रशांत महासागर पूरे वर्ल्ड का सबसे गहरा महासागर है। तो क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर ऑप्शन ए प्रशांत महासागर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत में केंद्र शासित प्रदेशों की कुल संख्या है। भारत में कुल कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए सात, ऑप्शन बी नौ, ऑप्शन सी पाँच एंड दोस्तों ऑप्शन डी है आपका छः। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि भारत में अभी नौ केंद्र शासित प्रदेश हो गए हैं। पहले भारत में सात केंद्र शासित प्रदेश और उनतीस राज्य थे और आज की डेट में भारत में नौ केंद्र शासित प्रदेश और अट्ठाईस राज्य हैं, क्योंकि जम्मू और कश्मीर जो एक राज्य था उसको राज्य से हटाकर भारत की सरकार ने दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांट दिया है। तो जम्मू कश्मीर एक केंद्र शासित प्रदेश है और दूसरा केंद्र शासित प्रदेश जो नया बना है वो है लद्दाख। तो जम्मू कश्मीर के दो टुकड़े हुए, लद्दाख और केंद्र शासित प्रदेश बना दिया, जम्मू और कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया। तो पहले केंद्र शासित प्रदेश सात थे, दो बढ़ गए तो भारत में नौ केंद्र शासित प्रदेश हो गए और राज्य एक कम हो गया, अट्ठाईस राज्य रह गए। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी नाइन केंद्र शासित प्रदेश। तो दोस्तों अगर इस संदर्भ में आप अगर डिटेल में जानकारी चाहते हैं तो मैं अपनी एक वीडियो का लिंक दूंगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप उस वीडियो को देख सकते हैं और उस वीडियो का लिंक मैं आई बटन में भी दे दूंगा। तो दोस्तों उस वीडियो में मैंने आपको बताया है पूरे केंद्र शासित प्रदेश और भारत के राज्यों के किस राज्य की सरकार है, कौन सी पार्टी की सरकार है, वहाँ पे कौन उसका मुख्यमंत्री है, उसकी राजधानी कहाँ पर है और बहुत सारी डिटेल मैंने उस वीडियो में डिटेल में बताई है। तो आपसे उम्मीद करता हूँ कि आप उस वीडियो को ज़रूर देखें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, राष्ट्रीय खेल कौन सा है? मतलब भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? ऑप्शन है आपके option A kabaddi, option B hockey, option C है आपका क्रिकेट एंड दोस्तों ऑप्शन डी है आपका शतरंज। तो क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी हॉकी। तो भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? हॉकी है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर का correct answer option B hockey. Next question की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन अपने अंगों को फिर से उगा सकता है? ऐसा कौन सा जीव जंतु है जो अपने अंगों को मतलब हाथ पैरों को फिर से उगा सकता है? तो ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए मगरमच्छ, ऑप्शन बी सर्प, option C A and B दोनों एंड ऑप्शन डी छिपकली। तो दोस्तों छिपकली है वो अपने अंगों को दोबारा से उगा सकती है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन डी छिपकली। छिपकली एक ऐसा जंतु जीव है जो अपने अंगों के लिए एक बार अगर उसके अंग खराब हो जाएं, कट जाएं, तो वो उनको दोबारा से उगा सकती है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर ऑप्शन डी छिपकली। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इस वीडियो की जो पीडीएफ फाइल है वो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से भगवान बुद्ध की मृत्यु से संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन सा स्थान है जो भगवान बुद्ध की मृत्यु से संबंधित है? मतलब भगवान बुद्ध जो थे उनकी मृत्यु कहाँ हुई थी? तो ऑप्शन से आपके हैं सांची, गया, कुशीनगर और इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का दोस्तों आपका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी है कुशीनगर। कुशीनगर दोस्तों जो है वो भगवान बुद्ध की मृत्यु से संबंधित है, मतलब भगवान बुद्ध की मृत्यु हुई थी कुशीनगर में हुई थी। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का correct answer option C Kushinagar. Next question है हमारा दोस्तों आज का क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में से कौन से देश का लिखित संविधान नहीं है? निम्न में से कौन से देश का लिखित संविधान नहीं है? तो ऑप्शन है आपके option A Belgium, option B England, option C रूस एंड ऑप्शन डी फ्रांस। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी इंग्लैंड। जी हाँ दोस्तों, इंग्लैंड एक ऐसा देश है जिसका अभी तक कोई भी लिखित संविधान नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का correct answer option B England. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, गौतम बुद्ध के जन्म से संबंधित स्थान है। गौतम बुद्ध के जन्म से संबंधित स्थान है। तो ऑप्शन है आपके option A Kalinga, option B Kushinagar, option C Lumbini and option D इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों गौतम बुद्ध से जन्म से संबंधित स्थान है सी मतलब लुम्बिनी। तो क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर होगा आपका option C Lumbini. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ, इसके बारे में तो सभी आप जानते ही होंगे। ऑप्शन है आपके, ऑप्शन ए 15 अगस्त 1919, 20 जून 1920, 13 अप्रैल 1919 या 19 जून 1919। तो दोस्तों जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था 13 अप्रैल 1919 के लिए, जिसको जनरल डायर ने करवाया था। ये जलियांवाला बाग जो है वो पंजाब के अमृतसर जिले में स्थित है। तो दोस्तों जलियांवाला बाग का जो हत्याकांड हुआ था उसमें काफ़ी ज़्यादा इंडियंस की जानें गई थी, जिसके लिए जनरल डायर ने करवाया था। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन सी तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस। तो नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर टेन, रूस के संसद को किस नाम से जाना जाता है? रूस की संसद को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है आपके, option A yuan, option B Congress, option C Duma and option D assembly. तो क्वेश्चन नंबर टेन का आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी ड्यूमा। रूस की संसद को ड्यूमा के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों ये थे आपके बहुत ही महत्वपूर्ण दस क्वेश्चंस जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो कैसी लगी ये वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और दोस्तों इन दस क्वेश्चंस में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं, मतलब दस क्वेश्चन हैं जिनमें से आप पहले से ही कितने क्वेश्चन को जानते थे या आपने जो करेक्ट आंसर दिया है वो आपका करेक्ट आंसर है या नहीं है। अगर दस में से आपने कितने करेक्ट आंसर दिए हैं वो आप मुझे इस वीडियो के कमेंट में ज़रूर बताएं। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपने वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिया होगा। तो कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।